प्रत्राइब के लिए लाल बिटन दबा कर सब्सक्राइब करें और तुरिंद खबर पाने के लिए घंटी के बटन को दबाएं एक तरफ आग उगलती गर्मी और दूसरी तरफ चिल्चिलाती थूप ना घर के अंदर चैन और ना ही घर के बाहर राहत ऐसे में घर से बाहर निकलना तो मानो जान ही निकल जाए चिल्चिलाती धूप और उपर से लूकी लपते अब पैदर चलना तो कड़ी चुनोती होगी ही लेकिन गाडियों से सफर करने वाले लोगों के लिए भी ये गर्मिया कुछ कम करती नहीं है आपने अक्सर लोगों को गर्मी से निजाद पाने के लिए अपने घरों में अलग-अलग इंतिजाम करते देखा होगा लेकिन क्या आपने कभी किसी को अपनी गाड़ी को गर्मी से निजाद दिलाने के लिए कोई इंतिजाम करते देखा है जी हाँ, आज हम ऐसी ही एक महिला के बारे में आपको बताने जा रहे हैं जिसने गर्मी से राहत पाने के लिए अपनी गाड़ी में एक अनोखा इंतिजाम किया है। जिसे देखकर आप भी हैरान रह जाएंगे। तो चलिए आपको भी दिखाते हैं कि क्या है वो खास इंतिजाम। जर्शल गर्मी में पारा दिरो दिन चरता जा रहा है। जिसमें इस मौसम से राहत पाने के लिए एमदाबाद के एक महिला ने बड़ा ही अनोखा तरीका खोजा है। महिला ने कार को ठंडा रखने के लिए उसे उपर से गाई के गोवर से लेव दिया है। जी हाँ, सही सुना आपने। फेस्बुक पर रुपेश कौरंग दाज नाम के एक शक्स ने इस कार की फोटो शेर की है, जो तेजी से वाइरल हो रही है। रुपेश के पोस्ट के मुताबिक महिला का नाम सेजल शाह बताया गया है। रुपेश ने अपने पोस्ट में लिखा है, अब तक का सबसे अच्छा गाय का गोवर का इस्तमार जो मैंने देखा है। यह हमतबाद में है, 45 डिगरी के तापमान से निजाद पाने के लिए और कार को कर्मी से बचाने के लिए। मिस्स सेजल ने थंडा रखने के लिए अपनी कार को गाय के गोवर से लेब दिया। पेशबुक पर कार की दो तस्वीरे डाली गई हैं। उपेश ने इसे पोस्ट कर एक शक्स को बताया है कि यह तस्वीर उनके गोशाला के वाटकप ग्रुक पर उनके दोस्ट ने भेजी थी। खेर इस पोस्ट पर लोगों के काफी मज़ेदार रियक्शन भी देखने को मिल रहे हैं। बता दें भारत में कच्चे गरों की दीवारों और फर्ष पर गाय की गोवर को लेपना एक आम चलन है। माना जाता है इससे घर गर्मियों के दोरान खंडा और सर्दियों के दोरान गर्म रहता है। शायद इसी लिए महिला ने भी अपनी गाड़ी को गर्मी से रहत दिलाने के लिए ये खास तरीका अपनाया है। अब महिला का ये तरीका आपको कैसा लगाईए हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और अगर आपको वीडियो बसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।